Hello friends, I am Divyani, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए कोई रेसिपी का वीडियो नहीं लाई हूँ, बहुत ही स्पेशल वीडियो आज आपके लिए लाई हूँ मैं, जो कि है पीतल और तांबे के बर्तन साफ़ करने का वीडियो। जी हाँ, तो आप देख सकते हैं कि इन बर्तनों की हालत किस तरह से है, बिल्कुल काले कलोटे रख रहे हैं। तो चलिए इसे हम नए जैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर हम इसे साफ़ करने के लिए दो चीज़ें लेने वाले हैं। बहुत ही स्पेशल टेक्निक है, आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा, मैं गारंटी के साथ बता रही हूँ, क्योंकि मैं हमेशा ये ट्रिक फॉलो करती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने 2 चम्मच नमक और 2 चम्मच नींबू सत्व लिया है। आप देख सकते हैं किस तरह से दानेदार दिखता है ये। जिस तरह से शक्कर चीनी के दाने होते हैं उससे थोड़ी बड़ी साइज़ होती है इनकी। तो इसे नींबू सत्व भी कह सकते हैं या फिर साइट्रिक एसिड या फिर नींबू सोडा भी आप इसे कह सकते हैं। आपको इजीली किराना स्टोर पर अवेलेबल हो जाएगा। तो मैं नमक में ये नींबू का सत्व ऐड कर रही हूँ। तो क्वांटिटी सेम रखनी है आपको, 2 चम्मच नमक और 2 चम्मच नींबू का सत्व। नींबू सत्व बहुत ही सस्ता मिल जाएगा आपको, 10 से 15 रुपए में आपको ये मिल जाएगा। अब हम इसमें एक छोटी कटोरी पानी ऐड कर देंगे। अब हम इसे मिक्स करेंगे। तो आपको यहाँ पर स्टील का चम्मच नहीं यूज़ करना है, ना ही स्टील की कटोरी यूज़ करनी है। आपको प्लास्टिक या फिर कांच की कटोरी यूज़ करनी है, यानी कि ग्लास वाली कटोरी। अब इसे हाथ से ही हम मिक्स करेंगे और जो नींबू सत्व के दाने होते हैं उसे हम प्लेट में निकाल कर इस तरह से घसेंगे। तो आप देख रहे हैं ना, एक ही बार में, बिल्कुल एक बार में ही क्लीन हो रहा है। हमारी जो ये प्लेट है तांबे की, वो बिल्कुल एक बार में साफ़ हो रही है। उसकी जो चमक है आप देख सकते हैं वीडियो में, जिस तरह से मैं घस रही हूँ, मुझे कोई ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, बहुत ही आराम से हो रहा है। अगर आप हाथ से नहीं करना चाहते तो आप एक स्क्रबर ले लीजिए, उसकी मदद से भी आप इसे घिस सकते हैं, लेकिन इसे आप हाथ से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर स्क्रबर का यूज़ कर रही हूँ, मैं आपको हाथ से भी कर कर दिखाऊँगी। तो आप देखिए इस तरह से आपको दाने लेने हैं, ना केवल पानी लेना है। तो थोड़ा थोड़ा दाने और पानी लेते जाए और इसे अच्छी तरह से साफ़ करते जाए। तो आप देख रहे हैं कितनी चमकदार हो रही है हमारी ये प्लेट, बिल्कुल नए जैसी दिखेगी। अभी थोड़ा बाकी है, तो अब हम बैक साइड से भी इसे साफ़ कर लेंगे। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, जिस तरह से मैंने प्लस का साइन बनाया तो बिल्कुल क्लियर आ रहा है। तो बहुत ही बढ़िया टेक्निक है, मैं हमेशा इसे फॉलो करती हूँ। तो मुझे लगा कि मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करूँ, इसलिए आज मैंने ये वीडियो बनाया है। तो देखिए मैंने इसे साफ़ कर लिया है। अब दिवाली आने वाली है, 7-8 दिन बाद हमारी दिवाली आने वाली है, तो इस टेक्निक को ज़रूर अपनाएं। अपने मंदिर के जो बर्तन होते हैं तांबे पीतल के, या फिर घर में भी किचन में कुछ पुराने बर्तन होते हैं, तो वो आप इस टेक्निक से साफ़ कर सकते हैं। बहुत बढ़िया टेक्निक है, ईजीली हो जाता है और जो सामान है वो हमारे घर में बहुत ही ईजिली आपको अवेलेबल हो जाता है। तो इसे हम अब एक सूखे कपड़े से साफ़ कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप जब भी किसी भी लिक्विड से अगर तांबे या फिर पीतल के बर्तन साफ़ करते हैं तो उसे बाद में कपड़े से पोंछ लीजिए। आपको गीले बर्तन नहीं रखना है। अगर आप उसे गीले रखते हैं तो आपका साफ़ करने का कोई फ़ायदा नहीं रहता है, फिर से वो दाग चढ़ जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी चमकदार हो गई है हमारी प्लेट।
बहुत बढ़िया टेक्निक है, आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक, और साथ ही में अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आपको मेरे चैनल पर रेसिपी रिलेटेड साथ ही में इसी तरह के किचन हेल्पफुल tips और हेल्थ tips मिलती रहती हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बाजू में जो बेल आइकॉन की बटन है, यानी कि जो घंटी वाली बटन है ना, उसे भी क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी मैं नए वीडियोज़ अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती जाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने सेकंड बर्तन ले लिया है, इसे भी मैं साफ़ कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं जो अंदर वाला पार्ट है उसे भी मैं आपको किस तरह से साफ़ करना है वो बताऊंगी, क्योंकि ये जो छोटा बर्तन होता है उसमें हमारे हाथ नहीं जा पाते हैं, हम इसे अच्छी तरह से साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जो दाने होते हैं वो अच्छी तरह से पिघलते तो नहीं है, तो हमें इसमें पानी डालते रहना। अगर आपका पानी ख़त्म हो जाता है तो उसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते रहिए। तो देखिए मैंने ये जो मड़का टाइप है उसमें भी डाल दिया है पानी और अंदर का है वो स्क्रबर से साफ़ कर लिया है। तो आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर चाहे तो टूथब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस स्क्रबर से मुझे आसानी से हो रहा है। अगर आपकी उंगलियां या फिर हाथ नहीं जाते हैं तो आप स्क्रबर या फिर टूथब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इसे भी हम वॉश कर लेंगे अच्छे पानी से। परफेक्ट। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे भी मैंने साफ़ कर लिया है, बिल्कुल नए जैसा लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि अभी मैंने इसे बाज़ार से लाया है, लेकिन नहीं फ्रेंड्स, ये काफ़ी पुराना बर्तन है जो मेरे घर पर मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, मेरे मंदिर में रहता है ये। तो देखिए इसे भी मैंने कपड़े से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको चांदी साफ़ करने वाला भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए वो वीडियो भी बहुत ही जल्द लेकर आऊँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने थर्ड वाला बर्तन ले लिया है, ये बड़ा वाला है, तो देख सकते हैं आप, ये भी बहुत इजीली साफ़ हो रहा है, कुछ ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपको लग रहा होगा कि आपके हाथ ख़राब हो जाएंगे, जैसे कि अदर लिक्विड आप अगर यूज़ करते हैं तो मार्केट में जो अवेलेबल होते हैं उससे हमारे हाथ बहुत काले पड़ जाते हैं। मैं पहले वो यूज़ करती थी लेकिन उससे मेरे हाथ काफ़ी ख़राब हो रहे थे, लेकिन इस टेक्निक से, आपकी इस ट्रिक से आपके हाथ बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे, ख़राब नहीं होंगे, काले नहीं पड़ेंगे। साथ ही में अगर आपके नेल्स बड़े हुए हैं तो वो टूटने का डर भी नहीं रहता है। आप इसे बहुत आराम से और इजीली ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। आप अगर इसे एक बार ट्राई करेंगे तो आप हमेशा इसी तरह से अपने तांबे और पीतल के बर्तन साफ़ करेंगे, ये मैं आपको गारंटेडली बता रही हूँ। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर का पानी मैंने निकाल लिया है, आप देख सकते हैं कितना काला पानी आया है। जो अंदर का पोर्शन है वो भी अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है। तो मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ कि किस तरह से क्लीन हो चुका है। आप देख रहे हैं इसकी चमक बहुत ही अच्छी चमकदार शाइन इसमें आ चुकी है, जिस तरह से हम मार्केट से नया वाला लाते हैं ना उसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के बर्तन में अंदर जो पानी रखते हैं हम, उस वजह से काफ़ी परत जम जाती है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक ये साफ़ हो चुका है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा जो बर्तन है तांबे और पीतल के वो अच्छी तरह से क्लीन हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं ऐसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मज़े में रहिए। Bye bye, have a good day.